नमस्कार दोस्तों, जैसे जैसे बंगाल चुनाव की डेट पास आती जा रही है वैसे वैसे राजनीतिक पार्टियां भी अपनी अपनी चाल चल रही हैं। 5 मार्च को बंगाल की मुख्यमंत्री mamata banerjee ने विधानसभा चुनाव 2021 के लिए उनकी पार्टी में कौन कहां से लड़ेगा इसकी लिस्ट उन्होंने जारी कर दी। लेकिन सबकी नजर थी कि mamata banerjee कहां से चुनाव लड़ेंगी, तो mamata banerjee ने यह ऐलान कर दिया है कि वो नंदीग्राम से चुनाव लड़ेंगी और उनके ऐसा करते ही वो मीडिया और सोशल मीडिया में सुर्खियों में आ गई, क्योंकि mamata banerjee ने जनवरी में ये इशारा तो कर दिया था कि वो नंदीग्राम से चुनाव लड़ेंगी, लेकिन 2011 से उनके चुनावी क्षेत्र रहे भवानीपुर से कौन लड़ेगा ये mamata banerjee ने पक्का नहीं किया था। लेकिन 5 मार्च को ममता ने ये क्लियर कर दिया कि भवानीपुर सीट से उनके साथी शोभन देव चट्टोपाध्याय चुनाव लड़ेंगे। और बंगाल की राजनीतिक गलियारों में एक बात की खूब चर्चा है कि ममता ने भवानीपुर छोड़ के नंदीग्राम इसलिए चुना क्योंकि नंदीग्राम शुभेंदु अधिकारी परिवार का गढ़ माना जाता है। शुभेंदु नंदीग्राम से tmc के लिए एमएलए रहे, फिलहाल तो अभी वो बीजेपी में हैं। वो ये कह चुके हैं कि इस सीट पर मैं लड़ूं या बीजेपी में से कोई और, अगर ममता 50,000 वोटों से नहीं हारी तो वो राजनीति छोड़ देंगे। तो दावा तो उन्होंने बहुत बड़ा कर दिया है। और इधर 6 मार्च की खबर है कि बीजेपी ने ममता के खिलाफ शुभेंदु को नंदीग्राम से उतार दिया है। तो नंदीग्राम सीट पर जीतना अब दोनों पार्टी नेताओं की नाक का सवाल है। बंगाल चुनाव में बीजेपी भी धीरे-धीरे अपने सिपाहियों की लिस्ट जारी कर रही है। इधर संयुक्त मोर्चा ने आपस में सीटों का बंटवारा कर लिया है, जिसमें left फ्रंट, congress और आईएसएफ शामिल है। congress 92 सीटों पर चुनाव लड़ रही है। congress ने 2016 में भी इतनी ही सीटों पर चुनाव लड़ा था और तब 92 में से congress ने 44 सीटें जीती थी। और left फ्रंट 165 पर लड़ेगा और आईएसएफ यानी इंडियन सेकुलर फ्रंट को 37 सीटें दी गई। आईएसएफ का नाम शायद आपने ना सुना हो क्योंकि ये बंगाल में नई पार्टी बनाई गई है। इस बार बंगाल की राजनीति में काफी कुछ बदल रहा है और उसकी एक ही वजह है बीजेपी। वैसे बीजेपी पिछले चुनाव में 291 सीटों पर चुनाव लड़ी थी, लेकिन मिली उसे केवल मात्र 3 सीटें थी। हालांकि कहा यह जा रहा है कि बंगाल को बंगाल के लोग ही चलाएंगे, गुजरात के नहीं। लेकिन जिस हिसाब से बीजेपी की चुनावी मशीन काम कर रही है उसकी वजह से विरोधियों के बीच में गठबंधन, समर्थन और साझेदारी खूब हो रही है। बंगाल चुनाव में इस बार आईएसएफ का काफी बड़ा रोल होने वाला है। इस पार्टी को फुरफुरा शरीफ दरगाह के पीरजादा abbas siddiqui ने बनाया है। जानकारी के लिए आपको बता दूं, हुगली जिले में स्थित फुरफुरा शरीफ अजमेर शरीफ राजस्थान के बाद देश में काफी ज्यादा फेमस है और कहा यह जाता है कि इनकी पकड़ मुस्लिम वोटरों पर काफी ज्यादा अच्छी है और बंगाल में जिनकी संख्या करीबन 30% के आसपास है।
और बताया यह भी जाता है कि ममता की जीत में इनका काफी बड़ा हाथ रहा है, लेकिन अब्बास ममता से नाराज हो गए और उन्होंने अपनी अलग पार्टी आईएसएफ बना ली और ये ममता के लिए खतरे की घंटी है। बंगाल चुनाव में असदुद्दीन owaisi भी पीछे नहीं रहना चाहते हैं। बिहार चुनाव में सफलता के बाद मुस्लिम वोटरों को ध्यान में रखते हुए वो बंगाल में भी दांव खेलना चाहते हैं और इसके लिए उन्होंने आईएसएफ लीडर abbas siddiqui से बातचीत तो की, लेकिन खुल के कुछ स्पष्ट किया नहीं। और जैसा कि आपको बताया कि आईएसएफ ने तो congress और left वाले गठबंधन से नाता जोड़ लिया है और owaisi का कहना है कि वो क्या करेंगे ये वो सही समय आने पर बताएंगे। हालांकि उन्होंने एक शेर कह के कुछ इशारा तो किया है कि अकेला चला था जानिबे मंजिल, लोग साथ आते गए, कारवां बनता गया। तो हो सकता है कि owaisi साहब अकेले ही चुनाव लड़े। वैसे owaisi साहब ने काफी पहले tmc के साथ आने की इच्छा जाहिर तो करी थी, लेकिन 25 फरवरी की खबर है कि owaisi साहब कोलकाता में रैली करके अपने चुनावी अभियान की शुरुआत करना चाहते थे, लेकिन पुलिस ने परमिशन दी नहीं और इसका आरोप लगाया गया tmc पर। तो owaisi साहब tmc के साथ आएंगे, इसकी पॉसिबिलिटी काफी कम लग रही है। इधर tmc को देखेंगे तो mamata banerjee किसी बड़े गठबंधन से चुनाव नहीं लड़ रही है, लेकिन यूपी से अखिलेश यादव, बिहार से तेजस्वी यादव और महाराष्ट्र से शिवसेना ने सपोर्ट देने को कहा है। हालांकि ये बात सही है कि बंगाल में इन पार्टियों का कोई बहुत बड़ा रोल नहीं है, लेकिन ममता को सपोर्ट करना और चुनाव ना लड़ना, इसके पीछे मकसद ये है कि जो लोग इन राज्यों के बंगाल में रह रहे हैं वो बीजेपी को नहीं tmc को वोट दें। तो ये आपसी फायदे की बात है, क्योंकि जब इन राज्यों में चुनाव का समय आए तो वो ममता से बंगाली वोटरों का सपोर्ट अपने राज्यों में मांग सके। तो इसे कहते हैं दोस्तों राजनीति। और दूसरा मकसद ये है कि ये तीनों पार्टियां कहीं ना कहीं प्रेजेंट टाइम में बीजेपी की विरोधी हैं और अगर बीजेपी चुनाव हारती है तो ये सभी पार्टियां इसी मुद्दे पे अपनी राजनीति चमकाएंगी। तो एक तीर से दो निशान। जानकारी के लिए आपको बता दूं कि जो ममता बीजेपी को बाहरी कह के हमलावर हैं, वो एक टाइम पर बीजेपी के साथ हुआ करती थी और ममता congress के साथ भी रही हैं। ममता की कहानी क्या है, इसके लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इधर बीजेपी भी tmc की तरह किसी बड़े गठबंधन में शामिल नहीं हो रही है। बीजेपी की वही पुरानी रणनीति है कि बड़े-बड़े नेशनल नेताओं को जैसे मोदी, योगी, अमित शाह और नड्डा को प्रचार के लिए बंगाल लाया जाए और बाकी दूसरे पार्टी नेताओं को बीजेपी पहले से ही अपनी टीम में शामिल करती आ रही है। लेकिन पिछले कुछ समय से बंगाल की राजनीति में फिल्म स्टार्स को अपनी पार्टी में शामिल करने का एक नया ट्रेंड चल रहा है।
सात मार्च को मिथुन चक्रवर्ती बीजेपी में शामिल हो गए। अब रोचक बात यहाँ पर यह है कि पहले वो tmc में हुआ करते थे, अब वो बीजेपी में शामिल हो गए। तो राजनीति में कुछ भी हो सकता है, बीजेपी हो या tmc, दोनों इन फिल्म स्टार वाले फार्मूले पर काम कर रहे हैं। हालांकि ऐसा नहीं है कि हर फिल्म स्टार की राजनीति पकड़ बहुत अच्छी होती है, लेकिन किसी भी पार्टी को इन स्टार्स की पॉपुलैरिटी का फायदा मिलता है, क्योंकि जो लोग राजनीति में इंटरेस्ट नहीं रखते हैं वो भी अपने चाहने वाले कलाकार की पार्टी को सपोर्ट कर सकते हैं। तो ये राजनीति के अलग-अलग तरीके हैं। जाते जाते आपको बता दूं, बंगाल में आठ चरणों में 27 मार्च से लेकर 29 अप्रैल तक चुनाव होंगे और 2 मई को रिजल्ट्स आने हैं। ये वीडियो अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक या Instagram पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कीजिए।